Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को मालूम होगा कि current affairs funda द्वारा rrb ntpc जनरल अवेयरनेस का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा। इसी सीरीज में games and sports इस टॉपिक का ये थर्ड एंड लास्ट पार्ट है। Part one and second already uploaded है, इनके लिंक आपको फर्स्ट कमेंट में मिल जाएंगे। हर एक पार्ट में 50 क्वेश्चंस हैं जिनमें प्रीवियस ईयर, current affairs और नए क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं। तो आप लोग ये सीरीज मिस ना करें, सभी वीडियोस अंत तक देखें। साथ ही फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस को वन लाइनर के रूप में भी आप साथ-साथ नोट करते जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही फ्रेंड्स, ये आपको सिलेबस दिया गया है, तो आप इसमें से कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं। तो मैं हूं अभिषेक शर्मा, चलिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Viswanathan Anand became the first grand master from India in which of the following year? The correct answer is option A. तो विश्वनाथन आनंद ये 1988 में भारत के पहले ग्रैंड मास्टर बने हैं। साथ ही फ्रेंड्स, अगर इनके बारे में और जानकारी लें तो ये 5 टाइम वर्ल्ड चेस चैंपियन है। और फ्रेंड्स, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले ये पहले व्यक्ति हैं। और 2007 में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया और इस तरह का सम्मान पाने वाले ये पहले स्पोर्ट्स पर्सन हैं। Who was the captain of the West Indies team that was defeated by the Indian cricket team in 1983 to win the Prudential World Cup? The correct answer is option B. 1983 में भारतीय क्रिकेट टीम द्वारा हराई गई वेस्ट इंडीज टीम के कप्तान थे क्लाइव लॉयड। अब है फ्रेंड्स मैच द फॉलोइंग, आपको सही मैच करना है, कोड्स दिए गए हैं। तो पहले में है आपका ओलंपिक्स, तो ओलंपिक्स किस, कौन सा शहर इसको आयोजित करेगा, ये आपको सही मैच करना है। तो सही आंसर देख लेते हैं। तो सही आंसर आपका होगा ए के साथ 4, बी के साथ 3, सी के साथ 2 और डी के साथ 1, ये सही मैच होंगे। तो 2020 समर ओलंपिक्स ये खेले जाएंगे Tokyo in Japan. 2022 winter Olympics ये खेले जाएंगे बीजिंग में इन चाइना। 2024 समर ओलंपिक्स ये खेले जाएंगे पेरिस इन फ्रांस। और 2026 विंटर ओलंपिक्स ये खेले जाएंगे मिलान कोर्टिना इन इटली। साथ ही फ्रेंड्स 2028 के समर ओलंपिक्स ये खेले जाएंगे यूनाइटेड स्टेट्स में, लॉस एंजल्स में। In which sports is the participant called pugilist? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स, बॉक्सिंग में जो प्रतिभागी होते हैं उन्हें प्यूजिलिस्ट कहा जाता है, बॉक्सर्स को प्यूजिलिस्ट कहा जाता है। Dom Sibley, who became the first cricketer to violate ICC's saliva ban rule, plays for which country? The correct answer is option 1. Dom Sibley जो आईसीसी के लार प्रतिबंध नियम का उल्लंघन करने वाले पहले क्रिकेटर बने हैं, ये इंग्लैंड की ओर से खेलते हैं। और वेस्ट इंडीज टीम के खिलाफ खेलते हुए फ्रेंड्स इन्होंने गलती से बॉल पर अपनी लार लगा दी थी, जो कि कोविड नाइनटीन के कारण अभी प्रतिबंध किया गई है, प्रतिबंधित किया गया है।
Free throw is associated with, the correct answer is option C. तो फ्री थ्रो ये बास्केटबॉल से संबंधित है। The distance of marathon race is, the correct answer is option C. तो मैराथन दौड़ की दूरी होती है फ्रेंड्स 26 माइल्स 385 यार्ड यानी 42.2 किलोमीटर। कई एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। फिर से फ्रेंड्स मैच द फॉलोइंग है, कोड्स दिए गए हैं। तो पहले मैं आपका ग्रैंड स्लैम्स 2020 और आपको बताना है कि 2020 में इन ग्रैंड स्लैम को किसने जीता है। तो यहाँ पर मेंस टाइटल बेसिकली आपको बताना है। तो सही आंसर देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स सही आंसर इसमें होगा ए के साथ 4 यानी यूएस ओपन जीता है डोमियम थीम ने। फिर बी है हमारे पास विंबलडन, तो विंबलडन का सही ऑप्शन है 1 यानी tournament cancelled. So friends Covid 19 के कारण विंबलडन जो है इस बार कैंसिल कर दिया गया है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से ये भी बन सकता है कि चार आपको एक ग्रैंड स्लैम दे दिए गए हों और पूछा जाए कि इनमें से कौन सा ग्रैंड स्लैम 2020 में कैंसिल कर दिया गया, तो सही आंसर होगा आपका विंबलडन। फिर है फ्रेंड्स फ्रेंच ओपन, तो फ्रेंच ओपन जीता है राफेल नडाल ने। फिर है friends Australian Open, Australian Open का सही ऑप्शन है 3 यानी नोवाक जोकोविच ने। Which football club won its 34th La Liga Champions 2019-20 title? The correct answer is option D. तो Spanish professional football club Real Madrid ने चौंतीसवां, अपना चौंतीसवां ला लीगा चैंपियंस 2019-20 खिताब जीता है। बेसिकली ये फुटबॉल की बात की जा रही है यहाँ पर। In which game the term putting is used? The correct answer is option C. Putting शब्द का प्रयोग गोल्फ में किया जाता है। How far did the Indian team reach in the men's cricket World Cup tournament 2019 held in England and Wales? The correct answer is option B. तो इंग्लैंड और वेल्स में आयोजित पुरुष क्रिकेट विश्व कप टूर्नामेंट 2019 में भारतीय टीम सेमीफाइनल्स तक पहुंची थी। सेमीफाइनल्स में न्यूजीलैंड ने भारत को हरा दिया था और फ्रेंड्स इसका फाइनल जीता है इंग्लैंड ने, जिन्होंने न्यूजीलैंड को हराया था। अगर आपको फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें। हमारा प्रयास यही होता है कि कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छा कंटेंट दिया जाए। Who won the Cairns Cup chess tournament 2020? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स केयर्न्स कप शतरंज टूर्नामेंट 2020 ये जीता है कोनेरू हम्पी ने। कभी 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 क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि कोनेरू हम्पी ये किस खेल से संबंधित है, तो आंसर होगा chess. Who was the first test centurion in Indian cricket? The correct answer is option C. तो भारतीय क्रिकेट में के जो पहले टेस्ट सेंचुरियन हैं ये हैं लाला अमरनाथ और इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट क्रिकेट कैप्टन भी यही हैं।
Who won Ballon d'Or football award 2019? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स 2019 बैलन डी'ओर फुटबॉल पुरस्कार ये जीता है अर्जेंटीना के लायोनल मेसी ने और छठी बार इन्होंने ये अवार्ड जीता है। What is the amount given to a Rajiv Gandhi Khel Ratna winner? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स अब ये राशि बढ़ा दी गई है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार विजेताओं को जो दी जाती है। पहले ये साढ़े सात लाख रुपए दी जाती थी, अब बढ़ाकर पच्चीस लाख कर दी गई है। तो इसी बार ये की गई है, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। Which cricketer has been named the most valuable player for India in the twenty first century by Wisden? The correct answer is option D. तो रविंद्र जडेजा को विजडन द्वारा 21वीं सदी में भारत के लिए सबसे मूल्यवान खिलाड़ी का नाम दिया गया है। What is the amount given to Arjun Award winner? The correct answer is option C. तो अर्जुन पुरस्कार विजेता को फ्रेंड्स अब 15 लाख रुपए दिए जाते हैं, पहले 5 लाख रुपए दिए जाते थे। The third edition of the Khelo India Youth Games 2020 was held in which city? The correct answer is option B. तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का जो तीसरा संस्करण हुआ है ये गुवाहाटी शहर में आयोजित किया गया है। यहाँ से फ्रेंड क्वेश्चन जरूर बनेगा, याद रखना आप। और भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। और जो हमारा खेलो इंडिया गेम्स है इसके जो मास्कोट है ये है जया जो कि ब्लैक बग है और विजय जो कि टाइगर है। साथ ही फ्रेंड्स 2018 में न्यू दिल्ली में ये खेले गए थे और 2021 में हरियाणा के पंचकुला शहर में खेले जाएंगे और 2019 जो कि सेकंड एडिशन था ये पुणे में खेले गए थे। और फ्रेंड्स इस बार अगर 2020 की बात करें तो महाराष्ट्र ने इसमें टॉप किया है, यानी पहले नंबर पर महाराष्ट्र है, फिर रहा है हरियाणा और तीसरे नंबर पर रहा है दिल्ली। बाकी फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हैं, मैंने आपको बता दिया कि हरियाणा जो है वो fourth edition of Khelo India Youth Games इसको आयोजित करेगा। और friends first Khelo India University Games 2020 ये उड़ीसा के कटक में हुए हैं, ये भी आप याद रखना। 2026 FIFA World Cup will be played in? The correct answer is option D. तो 2026 का फीफा विश्व cup United States, Mexico and Canada इन तीनों कंट्रीज में खेला जाएगा। तो तीनों ही नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज हैं। 2023 FIFA Women's World Cup will be played in? The correct answer is option D. तो 2023 फीफा महिला विश्व कप ये खेला जाएगा फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। Which countries will host the FIFA Women's Under 17 World Cup and Under 20 World Cup in 2022? The correct answer is option B. तो 2022 में फीफा महिला अंडर 17 विश्व कप ये तो खेला जाएगा इंडिया में और 2022 फीफा अंडर 20 विश्व कप ये खेला जाएगा फ्रेंड कोस्टा रिका में।
What is the amount given to a Dhyanchand award winner? The correct answer is option B. तो ध्यानचंद पुरस्कार विजेता को 10 लाख रुपए दिए जाते हैं, पहले 5 लाख रुपए दिए जाते थे। 2021 men's ICC T20 cricket world cup will be held in. The correct answer is option A. तो 2021 पुरुषों का आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप ये खेला जाएगा फ्रेंड्स इंडिया में, और 2022 का खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया में। 2023 men's ICC cricket world cup will be held in. तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात हो रही है वनडे इंटरनेशनल की, ओडीआई की, तो ये खेला जाएगा इंडिया में। 2023 पुरुषों का आईसीसी क्रिकेट विश्व कप ये खेला जाएगा इंडिया में। 2023 ICC women's T twenty world cup will be held in. The correct answer is option D. तो 2023 आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ये साउथ अफ्रीका में खेला जाएगा। Who become the first player to score 50 goals each in Serie A, Premier League and La Liga? The correct answer is option D. तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो ये फ्रेंड्स ऐसे पहले प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने सीरी ए, प्रीमियर लीग और ला लीगा में तीनों में 50-50 गोल्स किए हैं। 2022 women's FIH hockey world cup will be played in. The correct answer is option D. तो 2022 महिला एफआईएच हॉकी विश्व कप ये खेला जाएगा स्पेन एंड नीदरलैंड्स में। ICC under 19 cricket world cup 2020 was held in which country? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 ये साउथ अफ्रीका में खेला गया था और इसे जीता है फ्रेंड्स बांग्लादेश ने। ये आप याद रखना, ये हमने अपने सेकंड वाला जो इसका पार्ट है उसमें कवर किया है। वहां पर इन्होंने भारत को हराया था बांग्लादेश ने। Who became the 2019 Women's World Rapid Chess Champion? The correct answer is option C. तो 2019 महिला विश्व रैपिड शतरंज चैंपियन ये बनी है कोनेरू हम्पी और ये जो टूर्नामेंट है ये हेल्ड हुआ है मॉस्को शहर में, रशिया के। In July 2020, who became the India's 66th chess grandmaster? The correct answer is option A. तो जुलाई 2020 में भारत के छियासठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं जी आकाश। और फ्रेंड्स ये भी याद रखना, ग्रैंड मास्टर बनने के लिए कम से कम 2500 ईलो रेटिंग पानी जरूरी होती है। तो यहाँ से क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ईलो रेटिंग ये किस खेल से संबंधित है। हालांकि और खेल में भी इसका उपयोग किया जाता है, लेकिन यहाँ पर मेन ये है चेस के लिए की जाती है Elo rating. Who won the junior speed chess championship? The correct answer is option C. Junior speed शतरंज चैंपियनशिप ये जीती है निहाल सरीन ने। Who won ATP Tour Finals 2020? The correct answer is option D. तो डेनियल मेडवेडेव इन्होंने जीता है फ्रेंड्स एटीपी टूर फाइनल्स 2020।
Who won the 2020 ITTF Women's World Cup title? The correct answer is option A. तो 2020 का ITTF यानी International Table Tennis Federation Women's World Cup title ये जीता है चेन मेंग ने। और फ्रेंड्स इसका जो हेडक्वार्टर्स है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का, ये है लुजैन इन स्विट्जरलैंड। फ्रेंड्स साथ में वीडियो आप लाइक भी करते रहें। Recently how many Khelo India Centre of Excellence were approved by Ministry of Sports? The correct answer is option B. तो हाल ही में खेल मंत्रालय ने 6 Khelo India Centre of Excellence को अप्रूव किया है। Who won Indonesia Open TT Championship 2019? The correct answer is option B. तो Indonesia Open table tennis championship ये जीती है हरमीत देसाई ने। Recently Poulomi Ghatak announce the retirement from which sport? The correct answer is option D. तो हाल ही में पोलोमी घटक ने टेबल टेनिस से संन्यास की घोषणा की है। Recently who became the second man to score 100 international goals in football? The correct answer is option D. तो हाल ही में फुटबॉल में 100 अंतरराष्ट्रीय गोल करने वाले दूसरे व्यक्ति बने हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, और इन्होंने स्वीडन के खिलाफ ये गोल किया है। और फ्रेंड्स इससे पहले जो पहले नंबर पर हैं, जिन्होंने जो फर्स्ट ऐसे करने वाले जो पहले प्लेयर हैं, उनका नाम है फ्रेंड्स अली डेई, ये ईरान के हैं। On June 29, 2020, who became the youngest member of ICC Elite Panel of Umpires? The correct answer is option B. 29 जून 2020 को नितिन मेनन, ये फ्रेंड्स अंपायरों के जो एलिट पैनल है उनके सबसे युवा सदस्य बने हैं। Lin Dan, who has announced his retirement from badminton, belongs to which country? The correct answer is option A. Lin Dan, जिन्होंने हाल ही में बैडमिंटन से संन्यास की घोषणा की है, ये फ्रेंड्स चाइना के हैं। Which state has recently provided industrial status to sports? The correct answer is option C. तो मिजोरम राज्य ने खेल को औद्योगिक दर्जा प्रदान किया है। मिजोरम की कैपिटल है Aizawl. Which country will host 2022 Women's Asia Asian Cup? The correct answer is option A. तो 2022 महिला एशियाई कप इसकी मेजबानी करेगा भारत। फ्रेंड्स साथ में आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाता है। जैसे कि हमारा सेकंड पार्ट अपलोड हो चुका है तो आप तक नोटिफिकेशन नहीं आया होगा, तो इसलिए आपके लिए अच्छा रहेगा कि आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा लें।
Who has been elected unopposed as a member of the first ever international boxing body Athletes Commission? The correct answer is option D. पहले अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संस्था एथलीटों के आयोग के सदस्य के रूप में लाइसराम सरिता देवी जो कि बॉक्सर हैं, इनको निर्विरोध चुना गया है। Which country will host the fourth Asian Youth Games? The correct answer is option B. तो चौथे एशियाई युवा खेलों की मेजबानी करेगा चाइना का शांताउ शहर। Which F1 race driver won 17th anniversary Grand Prix? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स मैक्स वर्स्टेपन जो कि बेल्जियम के हैं और रेड बुल के लिए रेसिंग करते हैं, इन्होंने सेवनटीन्थ एनिवर्सरी ग्रां प्री जीती है। इसको फ्रेंड्स जो ये है इसको ग्रां प्री बोलते हैं। Which of the following became the first South Asian nation to criminalize match fixing related offences? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स श्रीलंका ने मैच फिक्सिंग से संबंधित अपराधों का अपराधीकरण करने वाला ये पहला दक्षिण एशियाई राष्ट्र बन गया है। Which team won the Premier League 2019-20 season? The correct answer is option C. तो लिवरपूल ने प्रीमियर लीग 2019-20 सीजन जीता है। ये फुटबॉल की बात की जा रही है यहां पर। Which F1 race driver won Austrian Grand Prix 2020? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स ब्रिटेन के लुइस हैमिल्टन जो कि मर्सिडीज के लिए रेसिंग करते हैं, इन्होंने ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्री 2020 जीता है। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि सिल्वर स्टोन सर्किट आप डिस्क्रिप्शन में देख पा रहे होंगे, तो कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि सिल्वर स्टोन सर्किट ये जो कि रेसिंग सर्किट है ये किस देश में है, तो आंसर होगा फ्रेंड्स इंग्लैंड में है ये Silverstone circuit. 2019 South Asian Games were held in which country? The correct answer is option B. तो 2019 दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन फ्रेंड्स नेपाल में हुआ है। 1 से 10 दिसंबर 2019 में इसका आयोजन किया गया। साथ ही फ्रेंड्स इसका जो ऑफिशियल मास्कोट रहा है वो a pair of black bucks. साथ ही जो ऑफिशियल लोगो रहा है उसमें अ फ्लाइंग पिजन, जो कि आप देख भी पा रहे होंगे। और ये है मेडल टेली, तो इंडिया ने इसमें टॉप किया है। 173 गोल्ड मेडल भारत ने इसमें जीते हैं। टोटल 7 देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो यहाँ से इस मेडल टेली से भी क्वेश्चन बन सकता है कितने देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया और भारत की क्या रैंक रही, भारत ने कितने गोल्ड मेडल्स जीते। अब फ्रेंड्स वो 50 क्वेश्चंस पूरे हो गए हैं, अब जल्दी से वन लाइनर्स देख लेते हैं, क्योंकि हमारी कोशिश फ्रेंड्स ये रहती है आपके लिए कि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छा कंटेंट दिया जाए, क्योंकि फ्रेंड्स समय बहुत मूल्यवान है। तो आप भी जब यूट्यूब पर वीडियोस देखें तो इस बात को ध्यान में जरूर रखा करें।
तो देखिए Indian hockey captain Manpreet Singh, इनको प्लेयर ऑफ द ईयर 2019 इससे सम्मानित किया गया है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन द्वारा। और भारतीय महिला हॉकी की जो कप्तान है रानी रामपाल, इनको world game athlete of the year 2019 title से सम्मानित किया गया है। पंकज आडवाणी ने जीता है national six red snooker championship. और फ्रेंड्स फिर आते हैं आदित्य मेहता, इन्होंने पंकज आडवाणी को हराकर नेशनल स्नूकर चैंपियनशिप 2020 इसको जीता है। मीराबाई चानू, इन्होंने friends sixth Qatar international cup जो कि दोहा में हुआ है, इसमें इन्होंने गोल्ड जीता है। साथ ही फ्रेंड्स गंडीकोटा सर्वा लक्ष्मी, या इन्हें आप कह सकते हैं जी एस लक्ष्मी, तो फ्रेंड्स ये पहली वुमेन मैच रेफरी बन गई हैं जिन्होंने कि पुरुषों का जो क्रिकेट होता है वनडे इंटरनेशनल, उसमें भूमिका निभाई है, उसमें ऑफिशिएट किया है, उसमें रेफरी बनी है। और ये मैच खेला गया था United Arab Emirates and United States of America, इन दोनों के बीच में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट यहाँ से फ्रेंड क्वेश्चन बन सकता है, इसको आप याद रखना, नाम याद रखना जी एस लक्ष्मी। फिर है फ्रेंड्स हमारा लास्ट आज का वन लाइनर। तो देखिए मोंडो डुप्लेंटिस जो कि स्वीडन के पॉल वॉल्टर हैं और वेनेजुएला की ट्रिपल जंपर यूलिमार रोजास, इनको फ्रेंड्स 2020 की मेल और female world athletes of the year चुना गया है। तो पहले जो मोंडो डुप्लेंटिस हैं ये रहे हैं male athlete of the year, और वेनेजुएला की ट्रिपल जंपर यूलिमार रोजास ये रही हैं female world athlete of the year. तो फ्रेंड्स आई होप आपको हमारा ये सेशन अच्छा लगा होगा। इसके बाद कौन सा आपको वीडियो चाहिए किस टॉपिक पर, ये आप हमें जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो को फ्रेंड्स आप लाइक जरूर कर दें अगर आपको अच्छी लगी है, और सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दें। साथ ही फ्रेंड्स आप हमें current affairs funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.